है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे central government employees और पेंशनर्स के लिए जो अभी लेटेस्ट अपडेट है और जो गवर्नमेंट की तरफ से वॉलंटरी रिटायरमेंट के ऊपर अभी जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है। इसके अलावा दोस्तों, 7th pay commission के अंडर अलाउंस का जो रिलीज़ किया गया उसके बारे में बात करेंगे और मिनिमम पे बैंड के ऊपर जो लेटेस्ट अपडेट आया है उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों, जो डीओपीटी का ऑर्डर आया हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। तो ये बेसिकली सभी central government employees और पेंशनर्स के लिए इम्पोर्टेंट अपडेट्स हैं। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इन सभी अपडेट्स के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, जो पहला अपडेट आप देख सकते हैं इसमें कि जो railway employees के लिए अपडेट आप देख सकते हैं। और अभी जो railway employees के लिए आ, जो ट्रांसफ़र में जो एक नई राहत दी गई है, अब उनको ईज़िली उनका ट्रांसफ़र हो जाएगा। और अब अगर रेल कर्मचारी जो है ट्रांसफ़र के लिए कोई रिक्वेस्ट करते हैं तो जो ड्यू डेट है उससे पहले they need to be released. और रेलवे बोर्ड के जो मेन एचओडी है उनका जो है अगर ट्रांसफ़र ऑर्डर आता है उनके थ्रू तो उनको तुरंत रिलीव करना पड़ेगा। और इन केस अगर एचओडी को तत्काल ट्रांसफ़र में दिक्कत है तो सीनियर अधिकारी जो भी होगा उसके पास लेटर जाएगा और वो भी बेसिकली तीन महीने से ज़्यादा ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट को नहीं रोक सकते। तो ये जो काफ़ी टाइम से चल रहा था 7th pay commission के अंडर जो इनका ट्रांसफ़र से इश्यूज थे वो अब रिजॉल्व हो गया है। एक तो ड्यू डेट से पहले कर दिया जाएगा और इन केस अगर कोई इशू आता है तो तीन महीने तक किया जाएगा। दोस्तों, दूसरे अगर हम अपडेट की बात करें तो वो है वॉलंटरी रिटायरमेंट से रिलेटेड अपडेट। और ये जो है ministry of personnel public grievance and pension voluntary retirement scheme for employees, ये पूछा गया था कि वॉलंटरी स्कीम की क्या स्टेटस है। तो इसके ऊपर जो है दो जो रिस्पॉन्स आए हैं। First response is presently there is no proposal in the government to reduce the retirement age of government employees below sixty years. जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ का रिटायरमेंट एज है उसको रिड्यूस करने कोई प्रपोजल नहीं है। और there is no such proposal of golden voluntary retirement scheme under consideration of the government. तो ये दो काफ़ी टाइम से जो है जो central government employees काफ़ी टाइम से इसके बारे में पता कर रहे थे, तो अभी इसका रिस्पॉन्स आया है कि ना तो वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम का जो कोई प्रपोजल है और ना ही जो एक्चुअल जो सिक्सटी ईयर्स है उसको रिड्यूस करने का कोई है। नेक्स्ट अगर दोस्तों बात करें तो वो अभी जो अपडेट है वो है रेलवे डिपार्टमेंट से ही, जिसमें कि उनको जो है जो minimum pay of the pay band six CPC का था वो डिनाइल किया गया था। तो एक बार फिर से जो है एनएफआईआर जो है उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी है to issue suitable instructions to the zonal railways, और उनसे कहा गया है कि टू ग्रांट, मेन चीज़ है कि जो डिनाइल किया गया था मिनिमम पे बैंड को उसको दोबारा से करने के लिए कहा है, और कहा गया है कि to grant minimum pay of rupees eighteen thousand seven hundred fifty to the senior nursing superintendent. Ultimately उनको जो है जो मिनिमम पे बैंड नहीं मिल रहा था उसके लिए दोबारा से जो एक बार रिक्वेस्ट डाली गई जिससे मिल जाए। तो दोस्तों ये था basically update seventh pay commission के अंदर और सभी central government employees के जो रिटायरमेंट का एज प्लस वॉलंटरी रिटायरमेंट और इसके अलावा जो मिनिमम पे बैंड से रिलेटेड अभी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए अपडेट है। तो दोस्तों अगर आ, ये आज की वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.